हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नई वीडियो में। इस वीडियो में आज हम लोग देखने वाले हैं हिंदी के बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो अलंकार है। सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी टॉपिक है भाई। तो अलंकार के बारे में जानेंगे, सारी चीज़ों को आज हम इस वीडियो लेक्चर में समझने वाले हैं। हिंदी में जहां पर भी आपसे जिस भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपसे हिंदी पूछी जाती है वहां पर आपसे अलंकार ज़रूर पूछा जाएगा। किसी भी टीचिंग एग्जाम में या और कोई भी एग्ज़ाम हो, ctet हो, उत्तराखंड टेट हो, कोई सा भी एग्ज़ाम हो, जहाँ पर भी आपके पास हिंदी और सामान्य हिंदी आएगी तो अलंकार ज़रूर पूछा जाता है। तो आज उसी टॉपिक को हम डिस्कस करने वाले हैं। कुछ ट्रिक्स के माध्यम से समझेंगे, कुछ रूल्स और एग्जाम्पल्स के माध्यम से समझेंगे कैसे आप अलंकार से संबंधित प्रश्नों के आंसर कर सकते हैं। इस वीडियो में सारी चीज़ें आप लोगों के लिए क्लियर हो जाएंगी, तो लास्ट तक देखो भाई इस वीडियो को। और अलंकार का जो टॉपिक है वो दो पार्ट्स में आएगा, एक इस वीडियो में आएगा, एक नेक्स्ट पार्ट में आएगा। क्या हम डिस्कस करने वाले हैं उस पर ज़रा नज़र डाल लेते हैं। स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। समझेंगे सबसे पहले अलंकार क्या होते हैं, कितने भेद होते हैं और किस प्रकार से आप अलंकार को पहचान सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अलंकार, अलंकार हैं क्या, ये समझ में आना चाहिए सबसे पहले। तो अलंकार देखो भाई दो शब्दों के मेल से बना हुआ है, सीधी सी बात यह है। देखो अलम जमा कार, अब इसका क्या मतलब हुआ भाई? अलम का मतलब होता है शोभा और कार मतलब करने वाला, यानी कि किसी भी चीज में शोभा को उत्पन्न करने वाला, यानी कि चमत्कार उत्पन्न करने वाला, शब्दों में चमत्कार उत्पन्न करना क्या कहलाता है? अलंकार कहलाता है। या फिर जो शोभा में वृद्धि करता है उसे अलंकार कहते हैं। किस चीज़ की? शब्दों की शोभा में जो वृद्धि करेगा उसे हम अलंकार कहेंगे। तो ये सामान्य भाषा में आप अलंकार को समझ सकते हो कि शब्दों को सुसज्जित करना क्या कहलाता है? अलंकार कहलाता है। आप ऐसे भी बोल सकते हो। देखो अलंकार का शाब्दिक अर्थ क्या है भाई? आभूषण का होता है अलंकार का शाब्दिक अर्थ। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले शब्दों को क्या कहा जाता है? अलंकार कहा जाता है। तो ये हो गई भाई सारी बात क्लियर कि अलंकार किसे कह रहे हैं। यहाँ से एक एक चीजें समझेंगे भाई, डीप में समझेंगे और एकदम क्लियर हो जाएगा आपको, दोबारा और कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि अलंकार किसे कहते हैं भाई। काव्य की जो शब्द शोभा को बढ़ा रहे हैं, या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं जो शोभा में वृद्धि कर रहे हैं। दूसरी बात, अलंकार का जो शाब्दिक अर्थ क्या होता है वो होता है आभूषण। तो आभूषण आपको पता है, आभूषण क्यों पहनती है स्त्रियां? अपने अपने आप को श्रृंगार करने के लिए। स्त्रियों के श्रृंगार में, स्त्रियों की खूबसूरती में वृद्धि करने के लिए आभूषण का इस्तेमाल किया जाता है। इसी प्रकार से काव्य की शोभा बढ़ाने के लिए अलंकार का इस्तेमाल किया जाता है। अब देखो कुछ ऐसी परिभाषाएं हैं जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दी हैं, आचार्य वामन ने दी हैं, आचार्य केशव दास ने दी हैं अलंकार के माध्यम से। तो देखो आचार्य रामचंद्र शुक्ल बोलते हैं कि रोचक कथन की रोचक, सुंदर और प्रभावपूर्ण प्रणाली अलंकार कहलाती है। क्लियर हो गई बात। आचार्य वामन क्या बोलते हैं? अलंकार ही सौंदर्य है। और आचार्य केशव दास क्या बोलते हैं? भूषण विनय बिरजे कविता विनीता मित। तो भाई ये सारी चीजें किस चीज को बताती हैं? ये सारी चीजें बता रही हैं कि किसी भी किसी भी शब्दों को काव्यों में कितना खूबसूरत बनाया जा सकता है वो अलंकार के माध्यम से होता है। अब आगे समझते हैं हम अलंकार के कितने भेद हैं, कितने प्रकार हैं। तो देखो भाई काव्य में अलग अलग शब्दों के प्रयोग से सौंदर्य में वृद्धि की जाती है, तो कभी अर्थ में चमत्कार पैदा करके इस आधार पर अलंकार को दो भागों में विभाजित किया गया। अब कौन कौन से दो भाग हैं जिसमें अलंकार को विभाजित किया गया? पहला कहलाता है शब्दालंकार, दूसरा कहलाता है अर्थालंकार। क्लियर हो गई बात। काव्य में कभी अलग अलग शब्दों के प्रयोग से, यानी कि जब हम शब्दों के प्रयोग से सौंदर्य में वृद्धि करते हैं, या फिर हम अर्थ के आधार पर अगर हम सौंदर्य में वृद्धि करते हैं, दो प्रकार से हम वृद्धि कर सकते हैं। पहला अर्थ के आधार पर, दूसरा शब्दों के आधार पर। तो देखो, जो शब्दालंकार है उसमें हम शब्दों के आधार से वृद्धि करेंगे। अर्थालंकार यानी अर्थ के आधार पर जब हम सौंदर्य करेंगे या वृद्धि करेंगे तो वो अर्थालंकार कहलाएगा। तो दो भाग हो गए, एक भाग में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं शब्दालंकार और दूसरे भाग में हम डिस्कस करेंगे अर्थालंकार। बात क्लियर हो गई। अलंकार के दो प्रकार हो गए या दो भेद हो गए हैं, ठीक है। पहला भेद क्या कहलाएगा? शब्द अलंकार। दूसरा क्या कहलाएगा? अर्थ अलंकार। क्लियर हो गई यहां तक बात कि अलंकार हम किसे कहते हैं और अलंकार के कितने भेद हैं भाई? दो भेद हैं, शब्द अलंकार और अर्थ अलंकार। और भी भेद होते हैं लेकिन मुख्यतः यही दोनों में से पूछा जाता है। अब इन्हीं के बारे में हम लोगों को पढ़ना है आगे। तो इस वीडियो लेक्चर में हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ेंगे अर्थ अलंकार। इस वीडियो में पूरा अर्थ अलंकार को कवर कर लेंगे, एग्जाम्पल के साथ में आप इजीली पहचान सकते हैं देख करके कौन सा अलंकार क्या है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। अगली जो पार्ट रहेगा इस वीडियो का उसमें हम शब्द अलंकार को समझेंगे बहुत ही आसान भाषा में। तो अभी हम वापस आते हैं अर्थालंकार को देखते हैं कि भाई अर्थालंकार क्या होता है। ये मैंने आपको बता दिया, जिस अलंकार में अर्थ के माध्यम से काव्य में चमत्कार उत्पन्न किया जाता है तो उसे हम क्या बोल रहे हैं भाई? अर्थालंकार बोल रहे हैं। और शब्द के माध्यम से जब हम चमत्कार उत्पन्न करेंगे तो उसे शब्दालंकार कहेंगे। इस वीडियो में अर्थालंकार पर डिस्कस करने वाले हैं। अब इसके भेद के बारे में देख लेते हैं कितने भेद होते हैं भाई। अर्थालंकार के यहाँ पर मुख्यतः कितने नौ भेद दिखाए हैं। पहला देखो भाई, उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, विभावना अलंकार, अतिशयोक्ति, मानवीकरण, भ्रांतिमान, अन्योक्ति अलंकार और संदेह अलंकार। तो इनको सबको समझेंगे। बेसिकली जो इंपॉर्टेंट है वो है हमारे पास उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, मानवीकरण और भ्रांतिमान या फिर संदेह अलंकार। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो इस वीडियो लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं। एक एक करके सारी चीजों को समझेंगे। पहला अलंकार आता है हमारे पास उपमा अलंकार। भाई अब उपमा अलंकार को बिल्कुल आसान भाषा में हम समझेंगे, उससे पहले कुछ बेसिक चीजें जो होती हैं अलंकार को समझने के लिए उन पर नजर डाल लेते हैं। देखो, जहां एक वस्तु या प्राणी की तुलना अत्यंत सादृश्य के कारण प्रसिद्ध वस्तु या प्राणी से की जाए वहां पर उपमा अलंकार होता है। कहने का क्या मतलब है, एक व्यक्ति की तुलना किसी प्रसिद्ध व्यक्ति के साथ में की जा रही है, ठीक है, या वस्तु के साथ में की जा रही है, तो वहां क्या होगा, उपमा अलंकार होगा। अब देखो उपमा अलंकार के चार तत्व होते हैं। अब ये कौन कौन से तत्व होते हैं ये समझना बहुत जरूरी है भाई। देखो पहला होता है उपमेय, दूसरा होता है उपमान, तीसरा होता है साधारण धर्म और चौथा होता है हमारे पास वाचक शब्द। अब ये क्या होता है भाई, देखो इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। जैसे मुख चंद्रमा सा सुंदर, बात क्लियर हो गई। अब इस सेंटेंस में आप कैसे पहचानेंगे भाई कौन सा अलंकार दिया है, अभी आपको क्लियर हो जाएगा। देखो यहां पर चंद्रमा सा के बाद एक योजक चिन्ह लगता है भाई, ठीक है। योजक चिन्ह के बाद में ये जो योजक चिन्ह है इसके बाद में अगर आपके पास सा, सी ऐसे शब्द आ जाएं तो आप समझ जाओ कि भाई उपमा अलंकार है। दूसरी तरह से देखो, दो तरीके से आप समझ सकते हो, दो मेथड बताऊंगा मैं आपको समझने के लिए। पहला कौन सा है, जो उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक शब्द के माध्यम से। देखो भाई उपमेय क्या होता है, जिसकी तुलना की जाए वो क्या कहलाता है, उपमेय कहलाता है। दूसरा उपमान क्या होता है, जिससे तुलना की जाए। जैसे अभी ऊपर एग्जाम्पल क्या है, मुख चंद्रमा सा सुंदर, ठीक है। तो मुख की तुलना किससे की जा रही है, चंद्रमा से की जा रही है। तो उपमेय क्या है यहाँ पर देखो, जिसकी तुलना की जाती है, जैसे मुख चंद्रमा के समान सुंदर है, तो इस उदाहरण में मुख क्या है, उपमेय हो गया। बात क्लियर। उपमान यहाँ क्या होगा, जिससे तुलना की जा रही है। उपयुक्त उदाहरण में चंद्रमा क्या होगा भाई, उपमान होगा। चंद्रमा से मुख की तुलना की जा रही है। साधारण धर्म देखते हैं, उपमेय और उपमान में विद्यमान समान गुण जो होते हैं या फिर प्रकृति को साधारण धर्म कहते हैं। जैसे ऊपर दिए गए उदाहरण में सुंदर क्या है, यहाँ पर साधारण धर्म है। उपमेय और उपमान में जो समान होता है यानी कि कॉमन होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, साधारण धर्म बोलते हैं। तो यहाँ पर सुंदर जो है वो क्या है, साधारण धर्म है। वाचक शब्द क्या होते हैं, वाचक शब्द वह शब्द होते हैं जिसके द्वारा उपमेय और उपमान में समानता दिखाई जाती है। जैसे पंक्ति में सा जो है वाचक शब्द है, तो देखो ये जो सा आ रहा है ये क्या दिखा रहा है, समानता दिखा रहा है। किसकी, मुख की चंद्रमा से समानता दिखा रहा है, तो ये क्या कहला रहा है, हमारे वाचक शब्द कहला रहा है। तो देखो चार जो तत्व हैं उनको समझना बहुत जरूरी है भाई। देखो उपमा अलंकार, उपमा अलंकार पहले तो आप समझो होता क्या है। उपमा अलंकार वो होता है जिसमें किसी वस्तु या प्राणी की तुलना अत्यंत सादृश्य के कारण कि कोई भी प्रसिद्ध चीज हो गई या वस्तु हो गई उससे जब की जाती है तुलना तो क्या कहलाता है, उपमा अलंकार कहलाता है। बात क्लियर हो गई। उपमेय के चार तत्व कौन सा हो गया भाई, उपमेय, उपमेय यानी कि जिसकी तुलना की जाती है, ठीक है। उपमान जिससे तुलना की जाए। साधारण धर्म कौन सा हो गया भाई, जो दोनों में उपमेय और उपमान में जो दोनों परस्पर समान गुण वाला पाया जाएगा वो साधारण धर्म कहलाएगा। और वाचक शब्द क्या होगा, जो भाई वाचक शब्द वो होगा जो उपमेय और उपमान में समानता दिखाएगा, ठीक है भाई। जैसे पंक्ति में सा शब्द क्या है, सा शब्द क्या है, मुख चंद्रमा सा सुंदर है। क्लियर हो गई बात। सा का मतलब क्या है, मुख की तुलना किससे की जा रही है, चंद्रमा से की जा रही है। और इसमें वाचक शब्द क्या हो गया, सा हो गया। तो इस प्रकार से हम उपमा अलंकार को पहचान सकते हैं भाई। अब देखो दूसरा तरीका क्या है उपमा अलंकार को पहचानने के लिए, और आसान अगर आपको इस चीज को बनाना है तो देखो जब पंक्ति में योजक चिन्ह आ जाए और उसके बाद सा सी से आए तो उपमा अलंकार होगा। जैसे मुख चंद्रमा सा सुंदर, तो यहाँ पर योजक शब्द क्या है, मैंने अभी आपको बताया था, ये योजक शब्द हो गया, ये योजक चिन्ह हो गया। तो योजक चिन्ह के बाद में क्या आ रहा है हमारे पास, सा आ रहा है, तो आप देखते ही बता दोगे कौन सा अलंकार है भाई, उपमा है। और उपमा जो बेसिक जो डेफिनेशन है, जो बेसिक परिभाषा है, उसको समझना बहुत जरूरी है। ये तो रूल हो गया भाई समझने के लिए। योजक चिन्ह के बाद अगर सा आ रहा है, सी आ रहा है, से आ रहा है, तो आपको क्या पता चल गया कि उपमा अलंकार होगा। कर कमल सा कोमल, तो कर कमल, कमल के बाद क्या है, योजक चिन्ह है, उसके बाद क्या आ रहा है, सा। सा यहां पर क्या कर रहे हैं, कर कमल, इसकी तुलना, कर की तुलना किससे की जा रही है, पैरों की तुलना किससे की जा रही है, कमल से की जा रही है। तो सा क्या है यहाँ पर, सा भी हमने क्या पढ़ा था, एक देखो सा हमने अभी पीछे क्या पढ़ा था, वाचक शब्द है। और वाचक शब्द क्या होते हैं, जिसके द्वारा उपमेय और उपमान में समानता दिखाई जाती है, है ना, समानता यानी कि विशेषताएं बताई जा रही हैं। तो योजक चिन्ह के बाद अगर हमारे पास सा सी से आ गया है तो आप समझ जाओ भाई उपमा अलंकार होगा। क्लियर हो गई बात, आगे बढ़ते हैं। अब देखो नेक्स्ट आता है हमारे पास रूपक अलंकार, जहां गुण की अत्यंत समानता के कारण उपमेय में उपमान का अभेद आरोप हो जाता है, वहां क्या कहलाता है भाई, रूपक अलंकार कहलाता है। आसान शब्दों में भी समझेंगे इसको। पहले एक एग्जांपल देखते हैं। गोपी पद पंकज पवन सी रज जामे सिर भीजे। अब देखो इन पंक्तियों में पैरों को ही कमल बताया गया है, पैरों को यानी कि उपमेय पर कमल, उपमान का आरोप है, इसलिए यहाँ पर रूपक अलंकार है। बात क्लियर हो गई। कहने का मतलब क्या है यहाँ पर, देखो गुण के आधार पर या गुण के अत्यंत समानता के कारण उपमेय में उपमान का अभेद आरोप हो जाता है, वहां रूपक अलंकार होता है। और दूसरी तरीके से हम कैसे समझ सकते हैं भाई, देखो जब पंक्ति में योजक चिन्ह आए और शब्द सा सी से न आए तो रूपक अलंकार होगा। उपमेय में हमने क्या समझा था, योजक चिन्ह के बाद सा आ जाए, सी आ जाए, से आ जाए तो कौन सा अलंकार होगा, उपमा होगा। योजक चिन्ह के बाद अगर सा सी से ना आए तो कौन सा अलंकार होगा भाई, जैसे मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूं, तो देखो योजक चिन्ह के बाद क्या आ गया, सा नहीं आया, है ना। अब डायरेक्ट तुलना कर दी गई है भाई, चंद्र खिलौना, सीधा चंद्र के समान क्या है, खिलौना है, तो बस शब्द आ गया है सीधा यहाँ पे, चंद्र सा नहीं आया, है ना, चंद्र खिलौना ले हूं, तो ये कौन सा अलंकार हो जाएगा यहाँ पर, रूपक हो जाएगा। उपमेय में उपमान का भेद हो जाएगा, तो वहां पर रूपक अलंकार है। एक और उदाहरण देख लेते हैं। शशि मुख पर घूंघट डाले, अंचल में दीप छिपाए। तो ऊपर दिए वाक्य में आप देख सकते हो कि जब गुण की बहुत समानता के कारण उपमेय को ही उपमान बता दिया जाए, जिसकी तुलना हो रही है उसी को हम क्या बता देंगे, उपमान बता देंगे। जिसके साथ तुलना हो रही है दोनों को एक ही जैसा बता देंगे, तो तब हमारे पास कौन सा अलंकार होता है भाई, और रूपक अलंकार होता है। यानी कि उपमेय और उपमान में कोई अंतर ना दिखाया जाए तो तब हमारे पास रूपक अलंकार होता है। तो देखो शशि यहाँ पर योजक चिन्ह है, शशि के बाद क्या आ गया, मुख आ गया, ठीक है। शशि सा नहीं आया, अगर यहाँ पर शशि सा हो जाता तो कौन सा अलंकार हो जाता है भाई, तो वो उपमा अलंकार हो जाता है। यहाँ पर कौन सा अलंकार है हमारे पास, यहाँ पर रूपक अलंकार हो गया। दो अलंकार आपके क्लियर हो गए भाई, तो दो अलंकार हमने पढ़ लिए, उपमा अलंकार और रूपक अलंकार। नेक्स्ट आता है उत्प्रेक्षा अलंकार। देखो उत्प्रेक्षा अलंकार में क्या है, जब उपमेय में उपमान की संभावना की जाए, यानी कि जिसकी तुलना की जा रही है किसके साथ, जिसके साथ तुलना की जा रही है वो क्या होता है, उपमान। उपमेय में यानी कि जिससे तुलना की जा रही है उसमें उपमान की संभावना की जाए तो तब कौन सा अलंकार आएगा भाई, उत्प्रेक्षा अलंकार आएगा। जैसे सोहत ओढ़े पीठ पटु श्याम सलोने गात, तो इसमें क्या है भाई आपको देखो इसमें क्या है भाई, इसमें उपमेय में उपमान की संभावनाएं बताई जा रही हैं। और अगर आपको आसानी से देखो समझा दूं मैं, उत्प्रेक्षा अलंकार यदि पंक्ति में ज्यों, मानो, इव, मनु, जानु, जान, मनुहु, जनहु आता है तो वहां क्या हो जाएगा भाई, उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। यानी कि जहां भी एग्जाम्पल दिया है उनमें अगर इन शब्दों में से कोई भी शब्द आ जाता है, ज्यों आ जाता है, मानो आ जाता है, इव आ जाता है, मनु आ जाता है, जनु आ जाता है, जान आ जाता है, तो ये क्या हो जाएगा भाई, हमारा उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। यानी कि उपमेय में उपमान की संभावना व्यक्त की जा रही है। तो यहां पर जैसे जनु बरसा ऋतु प्रकट बुढ़ाई, नेत्र मानो कमल है, तो मानो शब्द का इस्तेमाल हो गया। आप आराम से आंसर कर सकते हो भैया कौन सा अलंकार है, उत्प्रेक्षा अलंकार है, फटाफट आंसर कर दोगे क्वेश्चन का। क्लियर हो गई बात। दो रूल के साथ में आपको मैं बता रहा हूं, या तो आप उपमेय उपमान से समझ जाओ, नहीं तो आप यानी कि जिसकी तुलना जिससे की जा रही है, उपमेय उपमान मैंने आपको पहले ही बता दिया क्या होता है, इस इस वाले रूल से समझ जाओ, नहीं तो आप ऐसे भी समझ सकते हो। यदि पंक्ति में ज्यों, मानो, इव, मनु, जानो, जान, मनु, जानो, अगर इस प्रकार के शब्द आ जाते हैं पंक्तियों में तो उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। ऊपर एग्जाम्पल से समझ जाओ। देखो आप कौन सा, सोहत ओढ़े पीत पटु श्याम सलोने गात, मनु, तो यहाँ पर मनु आ गया देखो, ठीक है। तो आप कौन सा एग्जाम्पल हो गया हमारे पास में, ये उत्प्रेक्षा अलंकार हो गया, ठीक है। कोई सा भी आप देख लो। देखो दूसरा दूसरा एग्जाम्पल हमारे पास ये दे रखा है, देखो निकसे जनु जुग बिमल, तो देखो जनु आ गया ना यहाँ पर, तो कौन सा अलंकार हो गया, उत्प्रेक्षा अलंकार हो गया। आई होप क्लियर हो गई होगी बात। नेक्स्ट बढ़े भाई आगे, कोई भी डाउट हो तो कमेंट लीव कर देना, वीडियो पसंद आ रही हो तो भाई लाइक कर देना, जो लोग भी पहली बार देख रहे हैं इस वीडियो को तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इस तरीके की बहुत सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस आप लोगों के जो सभी एग्जाम्स में सब्जेक्ट पूछे जाते हैं वहां से मैं कवर अप कर रहा हूं। तो फोर्थ पॉइंट देखते हैं भाई यहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार कौन सा आता है हमारे पास, जिस स्थान पर लोक सीमा का अतिक्रमण करके किसी विशेष का वर्णन होता है वहां पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। कहने का मतलब क्या अतिशयोक्ति, जहां पर बहुत सारी चीजों को बढ़ा चढ़ाकर बताया जाता है वहां पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। इसको तो आंख बंद करके आप पकड़ सकते हो बिल्कुल। अतिशयोक्ति मतलब कि जो तुलना की जा रही है ना उपमेय और उपमान में, वो बहुत ज्यादा हाई लेवल की की जाती है, तो वहां पर अतिशयोक्ति अलंकार हो जाएगा। जैसे बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है, आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा, हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, लंका सिगरी जल गई, गए निशाचर भाग। तो देखो इसको समझते हैं उदाहरण के कि इस, इस उदाहरण में क्या बोला गया है कि अभी हनुमान की पूंछ में आग लगने से पहले ही पूरी लंका जलकर राख हो गई और सारे राक्षस भाग खड़े हुए। कि हनुमान की पूंछ अभी जली भी नहीं है और लंका जल गई और जितने भी राक्षस हैं वो बाहर भाग गए। तो क्या हो गया यहाँ पर हनुमान जी की पावर का क्या किया गया, अतिशयोक्ति की गई है, बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ाकर बताया गया है। तो कौन सा अलंकार आ गया हमारे पास, अतिशयोक्ति अलंकार आ जाएगा। आगे नदियां पड़ी अपार। देखो यहाँ पर राणा जी के घोड़े के बारे में बात की जाती है कि भाई जो राणा जी जब अपने घोड़े चेतक पर बैठते थे तो राणा जी जो सोचते थे उससे पहले ही वो काम क्या कर रहा है भाई, घोड़ा कट जाता था। तो ऐसी बात क्या होगी, अतिशयोक्ति हो गई। ऐसे रियल में थोड़ी होता है कि सोचा भी नहीं और घोड़े ने नदी भी पार कर ली, लेकिन यहाँ पर घोड़े की पावर यानी कि चेतक के बारे में जो बताया गया है वो अतिशयोक्ति बताई गई, यानी कि बढ़ा चढ़ाकर चेतक की विशेषताओं को बताया जा रहा है, ठीक है। यानी कि महाराणा प्रताप के सोचने की क्रिया खत्म होने से पहले ही चेतक क्या कर रहा है भाई, नदी पार कर जा रहा है। तो ये क्या हो गया, अतिशयोक्ति अलंकार पाया जाएगा इस प्रकार की पंक्तियों में। और आप सुन लो भाई, और दूसरा, जहां पर किसी गुण या स्थिति का बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया जाता है, ये ऑलरेडी मैं बता चुका हूं, वहां पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है, ठीक है। यही मैंने महाराणा प्रताप वाला एग्जाम्पल भी मैंने आपको दे दिया। तो यहां पर कौन सा अलंकार आ गया आपके पास, अतिशयोक्ति अलंकार हो गया। आई होप आपको सारे अलंकार आसानी से क्लियर होते जा रहे होंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं भाई, मानवीकरण। मानवीकरण क्या है भाई, जहां प्रकृति पर मानवीय चेष्टाओं का आरोप हो जाता है वहां मानवीकरण कहलाता है, मानवीकरण अलंकार कहलाता है। जहां पर प्रकृति के बारे में यानी कि प्रकृति के साथ में तुलना की जाती है तो वहां मानवीकरण हो जाता है। मेघ आए बड़े बंठन के सवर के, अब इसको देखो अर्थात क्या है, बादलों का बन ठन कर सवर कर आना क्या कह रहा है भाई, बादल है, बादल को क्या बोल दिया, बन ठन के। और बन बनना ठनना कौन करता है, आप लोग करते हैं, ह्यूमन बींग्स करते हैं, हम करते हैं, मानव जाति करती है, यानी कि सत सवर के। तो इन्होंने किसकी तुलना कर दी, मेघों की तुलना में क्या कर दिया, मानवीकरण कर दिया मेघों की तुलना को, यानी कि मेघ की सुंदरता को बताने के लिए, ठीक है। क्योंकि मेघ क्या है, एक प्रकृति का एक अंग है, सजना संवरना व्यक्ति का एक गुण होता है, तो अतः मानवीय गुणों को प्रकृति के साथ जोड़ना ही क्या कहलाता है भाई, मानवीकरण अलंकार कहलाता है। नदी तट से लौटी गंगा नहाकर, ठीक है, यानी कि गंगा नदी को औरत की भांति उसे नहाकर लौटते चित्रित किया गया है, जिससे भीगी पावन हवाएं चलती हुई प्रतीत हो रही हैं। तो नदी क्या है? नदी प्रकृति है, और नदी की तुलना किसके समान की जा रही है भाई? देखो, नहाकर लौटते समय जिस प्रकार से कोई स्त्री नहाकर लौटती है तो उस उस प्रकार से हमारी नदी की तुलना की जा रही है किसके साथ? मानव के साथ में जोड़कर। क्लियर हो गई बात? तो इसको हम क्या बोलते हैं? मानवीकरण अलंकार बोलते हैं। जब प्राकृतिक वस्तुओं में पेड़ पौधे बादल आदि में मानवीय भावनाओं के होने का वर्णन हो तब क्या कौन सा अलंकार देखा जाएगा भाई? मानवीकरण अलंकार देखा जाएगा। फूल हंसे कलियां मुस्काई, सागर के उर पर नाच नाच करती हैं लहरें मधुर गान। ठीक है, तो यहां पर क्या किया जा रहा है? फूलों का हंसना। तो फूल हंसते तो नहीं है, फूल तो खिलते हैं, लेकिन उसकी तुलना मानव क्या करते हैं भाई? मानव हंसते हैं, तो प्रकृति का मानव के साथ में लोप कराया जा रहा है, तो मानवीकरण अलंकार हो गया यहाँ पर। क्लियर हो गई बात। नेक्स्ट आता है हमारे पास संदेह अलंकार। जब उपमेय में उपमान के संशय का अभाव होता है, संदेह यानी कि दुविधा की स्थिति बनी रहती है, किसकी तुलना किससे करी जा रही है, एक दुविधा बनी रहती है, अर्थात किसी वस्तु को देखकर निश्चय ना हो पाना, तब संदेह अलंकार होता है। सारी बिच नारी है कि नारी बिच सारी है, एग्जाम्पल है ये, इसका उदाहरण है बहुत तगड़ा भाई, है ना। सारी बिच नारी है कि नारी बिच साड़ी है, ठीक है, कि साड़ी की ही नारी है कि नारी की ही साड़ी है। तो यहाँ क्या हो रहा है भाई, यहाँ संदेह बना हुआ है कि आप साड़ी की बात कर रहे हो कि नारी जो है साड़ी में है या साड़ी में नारी है, तो यही क्या हो रहा है, संदेह दे रहा है। इस उदाहरण में बताया गया है कि देखो महाभारत काल में चीर हरण के समय उस जो साड़ी होती है वो बढ़ती चली जाती है, उसको देखकर दुशासन के मन में संशय उत्पन्न हो रहा है कि यह भाई साड़ी के बीच में नारी है या नारी के बीच में साड़ी है। तो यहाँ क्या कंफ्यूजन बना हुआ है, क्योंकि एक तरफ से क्या साड़ी बढ़ती जा रही है, दूसरी तरफ से साड़ी उतारी जा रही है, तो उसको ये समझ नहीं आ रहा कि भाई साड़ी में नारी लिपटी हुई है या नारी पे साड़ी लिपटी हुई है। तो क्या हो गया भाई, असमंजस, संदेह उत्पन्न हो गया। तो इस प्रकार के अलंकार को हम क्या बोलते हैं भाई, संदेह अलंकार बोलते हैं। क्लियर हो गई बात। नेक्स्ट और लास्ट अलंकार जो इंपॉर्टेंट है हम देखते हैं वो है भ्रांतिमान अलंकार। जहां सामान्य के कारण एक वस्तु में किसी दूसरी वस्तु का भ्रम हो जाता है वहां पर भ्रांतिमान अलंकार होता है भाई, ठीक है। पाए महावर देन को नाइन बैठी आए, फिर फिर जानी महावरी एडी मेड़ जाए। तो यहाँ क्या है, भ्रांति हो रही है, एक वस्तु में किसी दूसरी वस्तु का जब भ्रम हो रहा है तो वहां पर हम क्या देखेंगे भाई, भ्रांतिमान अलंकार देखेंगे। जो मुख्य रूप से अलंकार आपसे पूछे जाते हैं वह ऊपर के चार जो मैंने अभी आपको बताए। पहला कौन सा है यहाँ पर, पहला है हमारे पास में अर्थालंकार की हम बात कर रहे हैं। शब्द अलंकार हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो देखो पहला अलंकार हमारा उपमा अलंकार आता है। उपमा अलंकार को अगर हम परिभाषित करें तो योजक चिन्ह के बाद में सा सी से अगर आपके पास आ जाए तो उपमा अलंकार हो गया, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद रूपक अलंकार आता है। योजक चिन्ह के बाद जब सा सी से न आए तो कौन सा अलंकार होगा, रूपक अलंकार होगा। इसके बाद उत्प्रेक्षा अलंकार आता है भाई। उत्प्रेक्षा अलंकार क्या होता है भाई, जहां पर पंक्ति में ज्यो, मानो, इव, मनु इस प्रकार के शब्द जब आ जाते हैं तो कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा अलंकार। तो ये तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो चौथा आता है अतिशयोक्ति, यानी कि बढ़ा चढ़ाकर प्रस्तुत करना किसी चीज को, तो वहां पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। उसके बाद मानवीकरण, यानी कि आप प्रकृति का मानव के साथ में जब तुलनात्मक विवेचना करते हैं, मानवीकरण करते हैं, तो वहां पर क्या हो जाता है? मान मानवीकरण अलंकार, यानी कि प्राकृतिक वस्तुओं को मानवीय भावनाओं के होने का वर्णन करते हैं तो मानवीकरण अलंकार कहलाता है। तो ये मुख्य रूप से है। संदेह अलंकार मैंने आपको बता दिया, लेकिन इतना ज्यादा पूछा नहीं जाता। उसके बाद लास्ट है भ्रांतिमान, कि किसी एक वस्तु की तुलना दूसरी वस्तु से तुलना करने पर भ्रम उत्पन्न करती है, तो वहां पर भ्रांतिमान अलंकार हो जाता है। तो भाई ये जो वीडियो थी ये हमारे एक पार्ट में थी, इसका जो नेक्स्ट भाग है वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। समझ में आ गया हो अलंकार तो कमेंट करके बता देना। आई होप मैंने दो तरीके से बता दिया है, देखो उपमेय और उपमान के माध्यम से भी बता दिया और नियम के आधार से भी बता दिया। तो इन ट्रिक्स के माध्यम से आप कभी भी भूलोगे नहीं, आसानी से आप पहचान सकते हो कि कौन सा अलंकार पूछा जा रहा है। इसके सेकंड पार्ट में यानी कि शब्द अलंकार का जो भाग है वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो पसंद आ गई तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब कर देना, और सारे लिंक हमारे वीडियो के सामने हैं, जरूर फॉलो कर लेना। टेलीग्राम से कनेक्ट कर लेना भाई, पीडीएफ मिल जाएगी। जो भी अगर आपको नोट्स चाहिए हिंदी के तो वहां से मिल जाएंगे। मिलेंगे आपसे सेकंड पार्ट में अलंकार के। Thank you for watching.